नमस्कार दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, zerodha के द्वारा जब से म्यूचुअल फंड में निवेश के लिए sip के लिए emandate की सुविधा प्रदान की गई है, तब से लोगों के मन में काफी कुछ सवाल भी उभर करके आए हैं। तो इन्हीं में से एक सवाल को हम लेंगे और वो सवाल है कि क्या हम emandate के लिए अपने secondary bank account को Link कर सकते हैं या नहीं। तो अगर आप भी इस सवाल का जवाब जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए इसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि primary bank account का बेसिकली मतलब क्या है। तो एक तरीके से आप ये समझिए कि जैसे अगर हम बात करते हैं zerodha काइट ऐप की, तो वहां पर क्या होता है कि हम एक से ज्यादा बैंक अकाउंट को जोड़ सकते हैं अपने zerodha का जो हमारा डीमैट अकाउंट है उसके साथ में Link कर सकते हैं। तो जिन भी बैंक अकाउंट्स को हम जोड़ते हैं, मान लीजिए हमने तीन बैंक अकाउंट को जोड़ लिया, चार बैंक अकाउंट को जोड़ लिया, तो पैसा जो ऐड करने वाला सिस्टम है ये हम उन चारों बैंकों से ऐड कर सकते हैं। लेकिन जब हम पैसे को विड्रॉ करेंगे तो जिस भी बैंक अकाउंट को आप primary bank account शो करेंगे या सेट करेंगे तो उसी बैंक में आपका वो पैसा जाएगा जिसको कि आपने विड्रॉ किया है। एक चीज तो ये हो गई। दूसरी चीज, जब भी आपका डिविडेंड होगा, जो भी कंपनियों के द्वारा समय समय पर डिविडेंड की घोषणा की जाती है, तो वो डिविडेंड भी आपके primary bank account में ही जाएगा। तो चेक कर लीजिएगा कि आपका primary bank account कौन सा, और अगर आपको नहीं पता कैसे चेक किया जाता तो आप कमेंट करिएगा, उसका भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो अब आते हैं कि जो coin का हमारा प्लेटफॉर्म है यहाँ पर क्या केस है। तो यहाँ पर जो सवाल पूछा गया था कि secondary bank account को हम Link कर सकते हैं कि नहीं, तो इसका एक लाइन में जो जवाब है, फिलहाल वर्तमान समय में नहीं Link कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह सवाल मैंने zerodha से भी पूछा और उनसे मैंने जानना चाहा कि भाई वस्तु स्थिति क्या है, क्या हम ऐड कर भी सकते हैं या नहीं ऐड कर सकते हैं। तो उन्होंने जवाब जो दिया है वो आप सुन लीजिए, यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट भी लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। You can only create mandate that are linked to your primary bank account. However, we will soon allow you to create mandates from secondary bank accounts as well. तो भविष्य में आपको ये सुविधा भी मिल जाएगी, secondary bank account है, चाहे वो एक हो, दो हो, तीन हो, जितने भी आपने ऐड कर रखे हो उनसे भी आप emandate कर पाएंगे। यानी कि जो भी आपकी sip की इंस्टॉलमेंट जा रही होंगी वो जिसको आप ऐड कर देंगे, ये सुविधा मिलने के बाद उस बैंक अकाउंट से आपकी sip कट होने लगेगी। तो आगे इन्होंने बताया कि will keep you posted on that, जब भी ऐसी सुविधा आएगी तो इसके बारे में जानकारी देंगे और मैं आप तक वो जानकारी पहुंचा दूंगा। तो मुझे लगता है कि अब आपको ये चीज समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा बिल्कुल कि secondary bank account या अन्य बैंक अकाउंट को आप emandate के लिए अपने zerodha coin के प्लेटफॉर्म से लिंक नहीं कर सकते हैं। सिर्फ primary bank account को ही आप अपनी एस I Ps के emandate के लिए यानी कि ऑटोमेट मोड पर डालने के लिए ही लिंक कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।